Hello everyone, class twelfth mathematics की क्लास शुरू करते हैं आज हम लोग सेट्स के चैप्टर में। तो सेट्स के चैप्टर में हम बहुत से टॉपिक पिछले कुछ लेक्चर्स में कवर कर चुके हैं। आज के जो टॉपिक है उसमें पहला टॉपिक है पार्टीशन ऑफ अ सेट। तो रेडी हो जाइए इसको पढ़ने के लिए। तो शुरू करते हैं। तो पार्टीशन ऑफ अ सेट में क्या है, हम लोग इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझा समझ रहे हैं यहाँ पे। तो एग्जाम्पल में देखिए यहाँ पे एक सेट दिया हुआ है ए बराबर one two three five six seven, पूरा एक सेट्स में अभी दिए हुए हैं वन से लेकर सेवन तक। ऐसी साथ में दो इसके तीन इसके आप समुच्चय दे रखे हैं, B one B two B three, उसमें एलिमेंट्स भी हैं, देख लीजिए। इन पर आप अगर आप इनके बारे में सोचेंगे तो आपको इसमें दो खास बातें देखने को मिलेंगी। तो पहली खास बात ये है, नीचे देखिए फर्स्ट पॉइंट में दिया हुआ है, ए सभी बी समुच्चयों का सम्मिलन है, अर्थात A is equal to B one union B two union B three. यानी अगर बी वन और बी टू और बी थ्री का अगर आप यूनिफाइड करेंगे, तीनों की यूनियन बनाएंगे तो आपको ए मिल जाएगा। यूनियन आप लोगों ने लास्ट ईयर इलेवंथ क्लास में पढ़ा होगा बिल्कुल। तो सेट्स की जब यूनियन करेंगे तो इसमें B one B two B three तीनों सेट्स के अगर आप एलिमेंट्स को यूनिफाइड करेंगे, यूनियन करेंगे उनकी, तो आपको ए सेट मिल जाएगा। यानी बी के सारे अवयव को अगर आप जोड़ेंगे तो ए के अवयव मिल रहे हैं। तो यहाँ पे ये बात क्लियर है। सेकंड में देखिए किन्हीं दो समुच्चयों का सर्वनिष्ठ फाई है। किन्हीं भी दो समुच्चय यानी जो आप उपसमुच्चय दिए हुए हैं B one B two B three, इनमें कोई भी दो सेट ले लीजिए और उन दो सेट में देखिए कोई भी कॉमन एलिमेंट नहीं है। बी वन और बी टू देखिए, सेट बी वन में वन कॉमा फाइव है, सेट बी टू में टू फोर सेवन है, तो कोई भी कॉमन एलिमेंट नहीं है। इसी तरीके से बी थ्री में या बी टू में देख लीजिए, इनमें कोई कॉमन एलिमेंट नहीं है। तो यहाँ पे कोई भी समुच्चय में कोई भी कॉमन एलिमेंट नहीं है, अर्थात किन्हीं भी दो समुच्चयों का जो कॉमन एलिमेंट है वो क्या है, फाइव है। बी वन यू, जैसे B one intersection B two किया हुआ है तो आपको क्या मिल रहा है, फाइव। फाइव मतलब कोई भी कॉमन एलिमेंट नहीं है, रिक्त समुच्चय है। तो इस प्रकार की अगर प्रॉपर्टी फुलफिल हो रही होंगी तब एक ये जो परिवार होगा समुच्चय का, यानी जो B one B two B three जो समुच्चय बन रहे हैं, ये जो समुच्चय परिवार है, ये ए का क्या कहलाएगा, विभाग समुच्चय कहलाएगा। ए का क्या है, विभाग समुच्चय। जैसे आप इसको जनरल वे में समझ सकते हैं, जैसे कोई विभाग होता है, विभाग में डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस होते हैं, तो ये सब क्या होंगे, उस उस के क्या होंगे, विभाग समुच्चय होंगे, सेट्स बन जाते हैं। तो इस प्रकार एक समुच्चय के उपसमुच्चय के परिवार दिए हुए समुच्चय का विभाग समुच्चय तब कहलाता है जबकि उपसमुच्चय का सम्मिलन दिए हुए समुच्चय के बराबर हो। नीचे देखिए जो लिखा हुआ है, मैं नीचे वाला प्रोनाउंस कर रहा हूँ आपके लिए। सेकंड पॉइंट क्या कह रहा है, किन्हीं भी दो समुच्चयों में अवयव उभयनिष्ठ ना हो। तो ये दो प्रॉपर्टी अगर फुलफिल हो रही है तो आपको क्या हो रहा है, पार्टीशन ऑफ अ सेट बन रहा है। इसके बाद अगर हम आगे चलते हैं तो उस पर देखिए कुछ एग्जाम्पल डिस्कस कर लेते हैं। तो पहला स्टेटमेंट दिया हुआ है, यदि n बराबर क्या है, वन से लेके नाइन तक, one two three four five six seven eight nine, इसमें डिफरेंट एलिमेंट्स हैं वन से लेके नाइन तक, और a बराबर दिया हुआ है, b दिया हुआ है, c दिया हुआ है और d, चार सेट दिए हुए हैं। चारों सेट को अगर आप यूनिफाइड करके देखेंगे तो आपको n सेट मिल जाएगा, चारों सेट ए बी सी और डी। इसमें इन्होंने यहाँ पे तो A comma B comma C N का विभाग समुच्चय है दे रखा है, लेकिन डी को इंक्लूड नहीं किया है, इनकी गलती है, डी को इंक्लूड यहाँ पे करना चाहिए, यानी ए बी सी और डी भी आएगा।
तो एन का विभाग समुच्चय है। क्यों है? क्योंकि ए बी सी और डी को अगर आप यूनियन कर देंगे इनकी तो आपको एन के एन सेट मिल जाएगा। साथ ही साथ ए बी सी और डी कोई भी दो सेट अगर आप ले लेते हैं तो उनमें कोई भी कॉमन एलिमेंट नहीं है। देख लीजिए थोड़ी देर के लिए ए और बी को देखिए, ए और बी सेट में कोई भी कॉमन एलिमेंट नहीं है। ए में क्या है वन टू फाइव, बी में क्या है थ्री सिक्स और नाइन, कोई भी कॉमन एलिमेंट है नहीं है। बी और सी देखिए, बी में क्या है थ्री सिक्स नाइन, सी में क्या है फोर कॉमा एट, इनमें भी कोई कॉमन एलिमेंट नहीं है। तो कोई भी दो सेट देख लीजिए आप, ए और डी देख लीजिए, ए में वन टू फाइव है और डी में सेवन है केवल, तो इनमें भी कोई कॉमन एलिमेंट नहीं है। तो ये क्या है, विभाग समुच्चय है इसके। इसी तरीके से एग्जाम्पल एक और एक नीचे दिया हुआ है, इस एग्जाम्पल को भी देख सकते हैं आप। इस एग्जाम्पल में देखिए यहाँ पे एस बराबर क्या हुआ है, एस सेट में डिफरेंट एलिमेंट्स दिए हुए हैं। तो इनको अगर हम लोग डिफरेंट अब इनके विभाग समुच्चय बना रहे हैं, देखिए नीचे एक सेट दिया हुआ है ए। ए सेट में उन्होंने क्या किया कि सारे जितने पूर्णांक हैं उनको एक साथ रख दिया। पूर्णांक कौन कौन है, वन टू फाइव जो शुरू में नजर आ रहे हैं, और बीच में देखिए थ्री कॉमा फोर भी फंसे हुए हैं। तो इन सबको हमने एक नीचे ब्रैकेट में देखिए ए वाले सेट में one two three four five को एक ही कॉमन कॉमा उसमें ब्रैकेट में एक ही सेट में रख लिया। और उसके बाद जो भी भिन्न संख्याएं हैं one upon two, one upon three, one upon four ऊपर देखिए उसमें जो दे रखी हैं उनको नीचे एक साथ कंबाइन करके रख रखा है, कंबाइन करके लिख रखा है। ऊपर दिए हुए अल्फ़ाबेट देखिए इंग्लिश के, एक्स why you और जेड, इनको भी इन्होंने साथ में लिख लिया है, एक्स वाई जेड यू एक साथ। और एक है जो अपरिमेय संख्याएं हैं रूट टू और रूट थ्री जो दे रखा है उसको भी एक ही सेट में नीचे कंबाइन करके लिख लिया है। तो ये क्या बना रहे हैं, डिफरेंट उपसमुच्चय हैं। और इन डिफरेंट उपसमुच्चयों में खास बात फिर से वही वाली आ रही है, अगर इन सारे उपसमुच्चयों को आप जोड़ देते हैं तो आपको एस सेट मिल जाएगा। और इन सारे जो सेट्स बन रहे हैं, उपसमुच्चय बन रहे हैं जो नीचे ए के अंदर जो डिफरेंट ब्रैकेट्स के अंदर हैं, इनमें कोई भी कॉमन एलिमेंट नहीं है। कोई भी सेट देखिए इनमें कहीं भी, भी कोई कॉमन एलिमेंट नहीं है आपस में। तो ये सेट्स क्या बना रहे हैं, विभाग समुच्चय का समुच्चय बना रहे हैं, ठीक है। इसके आगे भी देखते हैं तो इसमें भी कुछ डिफरेंट एग्जाम्पल दिए हुए हैं। ए बी सी के सभी विभाग समुच्चय को ज्ञात करिए। तो ये जो वन कॉमा वन मतलब वन नंबर पे, सेकंड नंबर पर, थर्ड नंबर पे जो दे रखे हैं, ये सब क्या है, ए बी सी के क्या है, विभाग समुच्चय हैं। ये सब वही प्रॉपर्टी फुलफिल कर रहे हैं जो भी प्रॉपर्टी हम लोगों ने डिस्कस करी है। जैसे थर्ड नंबर के वाले को देख लीजिए, थर्ड नंबर में जो सेट बना वो सेट में भी तीन सेट हैं, ए का एक सेट है, एक बी का सेट है और एक सी का सेट है। सिंगल सिंगल एलिमेंट है, single A single B single C. तो यहाँ पे ये क्या है कि ये विभाग समुच्चय बना रहे हैं, क्योंकि देख लीजिए ए और बी में कोई कॉमन नहीं है, बी और सी में भी कुछ कॉमन नहीं है, और सी और ए में भी कुछ कॉमन नहीं है, और तीनों को अगर आप जोड़ देते हैं ए बी और सी को तो आपको ए बी सी मिल जाएगा। तो दोनों प्रॉपर्टी फुलफिल करके इसलिए विभाग समुच्चय बन गया है। एग्जाम्पल नंबर टू में देख लीजिए, एग्जाम्पल नंबर टू में देखिए एस में एलिमेंट्स दे रखे हैं एक से लेकर दस तक, one two three four five six seven eight nine ten, और साथ में ए सेट कुछ उपसमुच्चय दे रखे हैं ए बी सी और डी।
इन चारों को अगर आप जोड़ लेते हैं तो आपको देखिए एस सेट मिलेगा नहीं मिलेगा, चेक कर लीजिएगा। सभी अवयव मिलेंगे, बिल्कुल मिलेंगे, कोई भी अवयव छूटेगा नहीं। इन सबको अगर आप चारों को जोड़ देंगे तो आपको एस सेट के सारे अवयव मिल जाएँगे। और साथ ही साथ ए, बी और सी और डी कोई भी दो सेट आप पिक करिए, इन दोनों में कोई भी सेट में कोई भी कॉमन एलिमेंट नहीं होगा और ना ही है। देख लीजिए फोर सिक्स सी और डी ले लीजिए, टू फाइव सिक्स और डी क्या है फोर कॉमा नाइन, तो इनमें कोई कॉमन एलिमेंट है नहीं है। बी और सी ले लीजिए, बी और सी में देखिए बी में सेवन एट टेन है, सी में टू फाइव सिक्स है, कोई भी कॉमन एलिमेंट नहीं है। तो यहाँ पर भी वही बात है। तो ये सब क्या है, विभाग समुच्चय को शो कर रहे हैं। इसके आगे बढ़ते हैं, इसमें अब हम लोग आते हैं मैपिंग और फंक्शन में। तो मैपिंग और फंक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पे हमारा इस टॉपिक है। तो इसमें देखिए एक्स और वाई पर फलन, एक्स क्रॉस वाई यानी एक्सेलरेशन वाई में एक ऐसा संबंध होता है कि संबंध के कोई दो क्रमिक युग्म का पहला अवयव एक ही अवयव नहीं होता। फिर से पढ़ लीजिए, एक्स का वाई पर फलन एक्स क्रॉस वाई में एक ऐसा संबंध होता है कि संबंध के कोई दो क्रमिक क्रमित युग्मों का पहला अवयव एक ही अवयव नहीं है। नीचे देख लीजिए, नीचे लिखा हुआ है, जैसे एक सेट दिया हुआ है one comma three, two comma four, one comma five. इसमें देखिए जो सेट्स में क्रमिक क्रमित युग्म दे रखे हैं तीन, एक तो वन कॉमा तीन, एक टू कॉमा फोर और वन कॉमा फाइव। इन तीनों क्रमिक क्रमित युग्मों में जो पहला अवयव है, इन तीनों में से दो में देखिए वन कॉमा थ्री और वन कॉमा फाइव में, इन दोनों क्रमित युग्मों में जो पहला अवयव है वो क्या है, वन है। वन यानी एक ही जैसा अवयव है, प्रथम अवयव कॉमन है, अतः ये क्या होंगे, फलन को शो नहीं करेंगे। तो फलन होने के लिए जरूरी है कि पहला अवयव क्या हो, कॉमन ना हो। नीचे एक डायग्राम दिया हुआ है, डायग्राम में देखिए जो एक्स और वाई का जो मैपिंग करके जो आलेखन द्वारा बता रखा है, तो इसमें एक्स में देखिए दो एलिमेंट है, एक्स कॉमा एक्स और स्मॉल एक्स और स्मॉल वाई। वाई में देखिए A B C D E पाँच एलिमेंट है वाई में, ए में दो एक्स में दो एलिमेंट है। एक्स के अगर आप एलिमेंट के वाई के एलिमेंट्स में इमेजिंग देखिए तो एक्स के दो इमेजिंग हो रही है ए और बी में, और स्मॉल वाई की तीन इमेजिंग हो रही है सी डी और ई में। तो अगर आप इनके क्रमिक युग्म बनाएंगे, सेट्स बनाएंगे, तो देखिए इसमें क्या मिलेगा आपको, तो एक्स का ए, एक्स के साथ बी, वाई के साथ सी, वाई के साथ डी, वाई के साथ ई, ये पांचों ही मिलके आपको फलन नहीं दे पा रहे हैं, क्योंकि एक्स कॉमा ए और एक्स कॉमा बी में देखिए जो पहला एलिमेंट है वो कॉमन है, दोनों में एक्स एक्स है पहले एलिमेंट में, और आखिरी के तीन में देखिए तीनों में वाई वाई है। तो ये जो होगा सेट क्या होगा, फंक्शन को, फलन को शो नहीं करेगा। जबकि एक नया सेट इन्होंने बनाया नीचे देखिए three comma four, two comma four, one comma three, ये एक फलन है। क्यों? क्योंकि इसमें जो पहला अवयव है कॉमन नहीं है। Three comma four, two comma four, one comma three, पहले अवयव तीनों में अलग अलग है। पहले में देखिए थ्री है, दूसरे में टू है, तीसरे में वन है, तीनों अलग अलग है, अतः ये फलन को शो कर रहे हैं। तो फलन होने के नीचे देखिए, वैसे आप इतनी बातों समझ गए होंगे, फलन होने के लिए जरूरी ये है कि जो पहला अवयव है वो कॉमन ना हो। तो इसको डिफाइन डिफाइनेटिव वे में डेफिनेटिव वे में देखिए ऐसे कहेंगे, यदि एक्स और वाई दो दो दिए हुए समुच्चय हों और यदि किसी दिए हुए नियम या संक्रिया एफ से प्रत्येक एक्स जो कि एक्स को बिलोंग करता है, के संगत एक अद्वितीय अवयव स्मॉल वाई जो वाई को बिलोंग करते हैं, निर्दिष्ट हो सके। तो इस संगतता कॉरस्पॉन्डेंस को जिसे एफ़ से प्रकट करते हैं एफ़ का वाई पर प्रतिचित्रण या फलन कहते हैं। सबसे ज़रूरी चीज़ कि एक्स के जो एक सिंगल एलिमेंट है, उसका एक अद्वितीय इमेजिंग हो। अद्वितीय मतलब यूनिक एक सिंगल एलिमेंट की इमेजिंग होनी चाहिए, दो एलिमेंट पे जाना नहीं चाहिए। जैसे कि सबसे ऊपर वाली लाइन में देखिए x comma A x comma B यहाँ पे एक्स की दो इमेजिंग हो रही है, एक ए में और एक स्मॉल बी में। तो यहाँ पे एक्स क्या होगा, ये फलन को शो नहीं कर पाएगा। तो फलन होने की ज़रूरी यही है कि एक एलिमेंट की केवल एक ही वाई के एक ही एलिमेंट से इमेजिंग हो। तो ये इसमें आज फलन की बात हुई इसमें। और इसी फलन में हम आगे जब बढ़ते हैं तो कुछ चित्रों के द्वारा समझने की कोशिश करते हैं ज्यामितीय आकृति में, ज्यामितीय आकृतियों में फलन कैसे होता है। तो यहाँ पे बहुत बढ़िया चार चित्र दिए हुए हैं, चार डायग्राम। इसमें हमसे पूछा गया कि देखिए इसमें कौन कौन से फलन निरूपित करते हैं। तो सबसे बढ़िया तरीका ये है क्योंकि हमने कहा कि x के एक ही पॉइंट पे y की दो वैल्यू नहीं मिलनी चाहिए। यानी कहीं भी देख लीजिए, जैसे अगर अभी डायग्राम दिए हुए हैं तो इस डायग्राम में अगर आप y के पैरेलल लाइन बनाएँगे, पहले पहले डायग्राम में y के पैरेलल लाइन खींचिए राइट साइड में। पहले चित्र में अगर आप y के पैरेलल लाइन खींचेंगे राइट साइड में तो आप वो फल जो वक्र दिया हुआ उस वक्र को कहीं ना कहीं दो बिंदु पर काटेगा, सीधी लाइन, एक ऊपर काट रही होगी, एक नीचे काट रहा होगा। यानी x के एक ही पॉइंट के लिए आपको दो पॉइंट मिल रहे हैं तो ये फलन नहीं होगा। सिमिलरली सेकंड फिगर में भी अगर आप पैरेलल लाइन खींचते हैं y के पैरेलल, y के पैरेलल, y के समांतर लाइन खींचते हैं तो यहाँ पे भी आपको क्या होगा, ये दो बिंदु पर काटेगा x के लिए तो दो बिंदु पे काटेगा तो यहाँ पे भी फलन नहीं होगा। जबकि तीसरे क्षेत्र में अगर आप देखेंगे, अगर आप एक y के पैरेलल लाइन खींचते हैं, y के समांतर लाइन खींचते हैं, तो x के एक बिंदु के लिए वो x अक्ष को एक ही बिंदु पे काट रहा होगा, y अक्ष को भी, y जो वक्र दिया हुआ है, सॉरी जो वक्र दिया हुआ है टेढ़ा टेढ़ा वी की शेप में, उसको भी कहीं ना कहीं एक ही बिंदु पर काट रहा होगा उसी बिंदु के लिए, तो ये क्या होगा, एक फलन को शो कर रहा है। जबकि चौथा वाला भी फलन को शो नहीं करेगा, क्योंकि अगर आप एक पैरेलल लाइन खींचेंगे तो x के एक ही बिंदु के लिए y ये वक्र को दो बिंदु पर काटेगा, तो ये फलन नहीं होगा। तो ये चारों का इन्होंने नीचे नीचे डेफिनेशन भी, मतलब वही तरीका जो मैं आपको बता रहा हूँ वही चीज़ बता रखी है। तो यहाँ पे केवल एक ही है फलन और तीन फलन नहीं है, केवल थर्ड वाला फलन को शो कर रहा है, जबकि तीन फलन को शो नहीं कर रहे हैं, क्योंकि केवल पहला तीसरा वाला ही है जिसमें आप अगर पैरेलल लाइन खींचते हैं तो एक ही बिंदु पर काटेगा। वाई के समांतर खींचिए खींचिए एक्स के एक्स की तरफ राइट साइड में या लेफ्ट साइड में किसी में खींच लीजिए, तो एक ही बिंदु पर काट रहा है। तो ये ज्यामितीय आकृति में फलन होता है, तो इनको भी आप अच्छे समझिए, ध्यान रखिए, और अपनी जो मैंने बताया ई पाठशाला से बुक्स आप फॉलो कीजिए, क्वेश्चन देखिए वहाँ पर सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, और जो मैं क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ उसको भी आप अपने साथ करते रहिए, तो इससे आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी और आपको समझ भी बेहतर आएगा। सो ओके, आप लोग को कोई क्वेश्चन अराइज होता है दिमाग में, कोई भी चीज़ डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछिए और अच्छे से पढ़ाई कीजिए। फिर हम नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।